जी अस्सलाम वालेकुम। क्या हाल है जी आप सबका? ठीक ठाक है? पहली क्लास है आपकी ca की? ओके। चलें मैं अपने एक ब्रीफ इंट्रोडक्शन से स्टार्ट करता हूँ, उसके बाद फिर कुछ बातें हैं जो आज आपके साथ करनी है। आ, सलमान हसन है जी मेरा नाम, और I am a C A qualified. 2014 में मैंने ca क्वालिफाई किया था। 2016 में मैंने Chartered Institute of Management Accountants UK से सर्टिफिकेशन ली थी। सो बेसिकली मेरे पास टू सर्टिफिकेशंस हैं, चार्टर्ड अकाउंटेंट फ्रॉम पाकिस्तान और cost and management accountant from UK. Articles मेरे के पी एम जी लाहौर से हैं, शायद आपने कभी नाम सुना हो, कभी बात कर लेते हैं इस बारे में। उसके बाद फिर जब क्वालिफाई किया तो एक जगह पे कुछ तीन चार साल जॉब की, नहीं पसंद आई तो फिर छोड़ के अपनी फर्म बना ली। तो इस वक्त तकरीबन चार साल हो गए मेरी अपनी फर्म है टैक्स कंसल्टेंसी और एडवाइजरी की। आ, पढ़ाने के साथ मैं तकरीबन पिछले कोई चार साढ़े चार साल से एसोसिएटेड हूँ। इंट्रोडक्शन टू अकाउंटिंग, आगे कैफ लेवल पे टैक्स, कॉस्ट और सी फैब लेवल पे एडवांस टैक्स के सब्जेक्ट जो है वो मैं पढ़ाता हूँ। तो अगर नसीब में हुआ या किस्मत हुई तो आपसे आगे भी मुलाकात हो सकती है। थोड़ी सी बात कर लेते हैं जी आपके सब्जेक्ट के मुतालिक, इंट्रोडक्शन टू अकाउंटिंग जो मैंने आपको पढ़ाना है। कल आप लोगों ने ओरिएंटेशन अटेंड की होगी, सबने नहीं की होगी, कुछ ने अटेंड की होगी। आ, शायद आपको ca के स्ट्रक्चर के बारे में थोड़ा सा आइडिया हो चुका हो। पीआरसी होता है जी सबसे पहले, जिसमें आप इस वक्त इनरोल्ड हैं। पीआरसी के टोटल पाँच पेपर हैं। आइडिया है किसी को? कितने लोग कल नहीं थे ओरिएंटेशन में? ओके। आ, सबसे पहले जी एक पीआरसी होती है, आपको नज़र आ रहा है कैमरे में? पक्की बात है? ओके, पीआरसी है। पीआरसी के बाद है जी कैफ लेवल, कैफ लेवल के बाद है जी CFAP level, and then there is MSA one and MSA two. अब पीआरसी पे आपके पास पांच एग्जाम्स होते हैं, ठीक है, पांच पेपर्स होते हैं जिसमें आप अभी एनरोल्ड होंगे और ये सारे के सारे कंप्यूटर बेस्ड होते हैं। आपने सिस्टम पे बैठ के ऑनलाइन जो है वो इनको अटैम्प्ट करना होता है। इन पांच पेपर्स में से एक पेपर है जी इंट्रोडक्शन टू अकाउंटिंग, ओके। उसके बाद जब आप कैफ लेवल पे जाते हैं, certificate in accounting and finance, जब आप ये पांच पास कर लेते हैं फिर आपको इजाज़त होती है कैफ में जाने की। इसको उन्होंने दो हिस्सों में डिवाइड किया हुआ है आई कैप ने। आई कैप का पता है आप लोगों को? Institute of Chartered Accountants of Pakistan, जिनके पास आप जा रहे हैं मेंबरशिप लेने के लिए, ठीक है। इसके दो स्टेजेस हैं या दो ग्रुप्स हैं कह लें, ग्रुप ए या स्टेज ए और ग्रुप बी या स्टेज बी।
ग्रुप ए में भी चार पेपर्स हैं और ग्रुप बी में भी चार पेपर्स हैं। जो ग्रुप ए है, इसके जो चार पेपर्स हैं उसमें से एक पेपर है जी एफ ए आर वन, जिसको कहते हैं financial accounting and reporting one. ठीक होगी बात। फिर आप ग्रुप बी में जाते हैं, इसमें भी चार पेपर्स हैं और इसमें एक पेपर है जी उन चार में से F A R two financial accounting and reporting two. Okay होगी बात। उसके बाद जब आप ये कैफ लेवल पास कर लेते हैं तो फिर आप जाते हैं सी फैब लेवल पे। इस दौरान साथ साथ एक काम और भी हो रहा होता है, और वो हो रहा होता है जी आपकी साढ़े तीन साल की ट्रेनिंग, प्रैक्टिकल ट्रेनिंग, जिसको आप लोग आर्टिकल्स का नाम देते हैं या आर्टिकलशिप का नाम देते हैं। ठीक है जी। वो साढ़े तीन साल इसके साथ साथ होती है। इसमें आपने क्या करना होता है, किसी भी फर्म के साथ एसोसिएट होना होता है और वो साढ़े तीन साल आपको ट्रेनिंग देती है, ऑडिट की, टैक्स की, एडवाइजरी की, जो भी आपकी फील्ड्स हैं, जहाँ पे भी आपकी किस्मत हुई तो वहाँ पे आपको वो ट्रेनिंग देंगे और साढ़े तीन साल आपको ट्रेनिंग करनी पड़ती है और उसके साथ साथ आपको ये पेपर ना सिर्फ पढ़ने पड़ते हैं बल्कि पास भी करने पड़ते हैं। सी फैब में छः पेपर हैं और एम एस ए वन और एम एस ए टू ये दो अलग अलग पेपर्स हैं। जो ये छः पेपर्स हैं सी फैब के, इसमें से एक पेपर है advance accounting and financial reporting. ठीक हो गई बात। और जब आप ये सी फैब के छः पेपर पास कर लेते हैं, कुछ कंडीशंस हैं, तीन कर लें तो ये हो जाएगा, तीन कर लें तो ये हो जाएगा, आप एम एस ए वन और एम एस ए टू देने के एलिजिबल हो जाते हैं। अभी एम एस ए वन और एम एस ए टू क्या है जी? Multi subject assessment one, multi subject assessment two. तो जैसे लफ्ज़ कह रहा है मल्टी सब्जेक्ट असेसमेंट, इसमें एक से ज़्यादा सब्जेक्ट्स होते हैं जो कि असेस हो रहे होते हैं। ठीक है, आ, हो सकता है इनके अंदर यही वाली अकाउंटिंग दोबारा से टेस्ट हो रही हो, ये केस स्टडीज़ होते हैं, आ, और इसके अंदर यही वाली अकाउंटिंग जो है वो दोबारा से टेस्ट होती है। तो मैं कह सकता हूँ चले थोड़ी बहुत अकाउंटिंग दोबारा से यहाँ पर टेस्ट हो रही होती है। One two three four five, पांच लेवल्स पे आपने अकाउंटिंग पढ़नी होती है। ठीक होगी बात। सबसे कमज़ोर दर्जा ये है, कमज़ोर दर्जा से मुराद आसान दर्जा ये है। ठीक है, introduction to accounting, testing level सबसे कम, एफ ए आर वन एक स्टेप ऊपर, एफ ए आर टू मज़ीद ऊपर, advance accounting and financial reporting यहाँ पे अगर लुट मच जाती है, लुट मच जाती है से मुराद ये है कि यहाँ पे फिर सब कुछ शामिल है। इंशाल्लाह जब आप यहाँ तक पहुँचेंगे तो यहाँ तक पहुँचते हुए आपको पता लग जाएगा कि अकाउंटिंग एक बहुत ही वास्ट सब्जेक्ट है, बहुत ही बड़ा सब्जेक्ट है और उसके अंदर बहुत सी चीज़ें हैं जो सारी की सारी आपको यहाँ पे पढ़नी पड़ती हैं। और ये जो एम एस ए वन या एम एस ए टू है, इसके अंदर जो अकाउंटिंग टेस्ट होती हैं इन दोनों के अंदर, वो इसमें से ही एक्सट्रैक्ट करके उन्होंने पेपर बनाया होता है। तो इट मीन्स कि जब आप पेपर यहाँ पर पास कर लेते हैं तो इट डजेंट मीन कि आपने जो है अब छोड़ दी, छोड़ देना सब कुछ, वो आपको यहाँ पर भी याद रखना पड़ेगा। ठीक है, वैसे तो याद पूरी उम्र ही रखना पड़ता है, मैंने आज तक चीज़ें याद रखी हुई। टैक्स है चूँकि मेरा सब्जेक्ट, और आपको पता है टैक्स हर साल जून में चेंज हो जाता है। ठीक है, तो वो हर साल पढ़ना पड़ता है, दोबारा से सारा देखना पड़ता है। तो ये ज़िंदगी ऐसे ही है भाई। ओके, कहने का मकसद ये है, आपको ये पांच किस्म की अकाउंटिंग दिखाने का मकसद ये है कि ये जो इंट्रोडक्शन टू अकाउंटिंग है, ये सबसे पहला स्टेप है जो आप अकाउंटिंग की दुनिया में इस वक्त लेने जा रहे हैं, ठीक है जी। बेसिक स्ट्रॉन्ग होनी चाहिए, उसकी आपने फ़िक्र नहीं करनी, ठीक है। आपको अकाउंटिंग कहाँ से पढ़ाई जाएगी, व्हाट इज़ अकाउंटिंग, बिल्कुल बेसिक से ही स्टार्ट की जाएगी। तो किसी तरीके से आपको परेशान होने की ज़रूरत नहीं है कि जी मैं तो एफएससी प्री मेडिकल का हूँ, मैं तो एफएससी प्री इंजीनियरिंग का हूँ, मैंने तो अकाउंटिंग कभी पढ़ी नहीं है, अकाउंटिंग क्या है, मैंने तो कभी मैथ नहीं पढ़ी क्योंकि मैं मेडिकल का हूँ। तो इन चीज़ों से आपको बिल्कुल भी घबराने की ज़रूरत नहीं है, ठीक है। वो कुछ लोग कहते हैं घबराना नहीं है, तो नहीं घबराना, कोई परेशानी वाली बात नहीं है, ठीक है जी। तो इंट्रोडक्शन टू अकाउंटिंग एक बिल्कुल ही हमारा बेसिक सा सब्जेक्ट है। कोर्स आउटलाइन की बात कर लेते हैं, वो कोर्स मैं आपको दिखा देता हूँ, किताब में आपको दिखा देता हूँ, इवन मैं आपको पेपर भी दिखा देता हूँ कि पेपर आपका किस तरीके से होगा, ताकि आप लोगों को आइडिया रहे कि जो चीज़ आप पढ़ने जा रहे हैं वो क्या चीज़ है। और उसके बाद फिर हम ये मैकेनिज़्म डिवाइस कर लेते हैं कि हम लोगों ने पढ़ना कैसे है, हम पढ़ाएंगे कैसे, ठीक है जी। जी आपको कैमरे में ही नज़र आ रहा है सब कुछ, पक्की बात है जी? आप लोगों को नज़र आ रहा है सब कुछ? ओके जी। सबसे पहले आईकैप ने बुक्स अपनी जो है वो ऑनलाइन बुक्स हमें दी हुई हैं। आप लोगों की अभी रजिस्ट्रेशन तो आईकैप के साथ नहीं हुई होगी। जब आप लोग रजिस्ट्रेशन करा लेंगे तो आईकैप की वेबसाइट है icap dot O R G dot P K. वहाँ पे जब आप ओपन करेंगे तो एक स्टूडेंट का सेक्शन है, उस स्टूडेंट के सेक्शन पे आप क्लिक करेंगे तो एक ऑप्शन आ रही होगी स्टडीज़ रिसोर्सेज की। उस पर क्लिक करेंगे तो आपके पास जो आपके पांच सब्जेक्ट्स हैं वो आ जाएंगे। उसमें इंट्रोडक्शन टू अकाउंटिंग पे क्लिक कीजिएगा, ऑनलाइन बुक्स पे क्लिक कीजिएगा तो ये बुक वहाँ पे आपको मिल जाएगी। लेकिन ये काम तभी हो सकता है, जी जी आ जाइए आ जाइए, ये काम तभी हो सकता है जब आपका लॉगिन बन चुका होगा। तो आप नीचे क्लास आइए आज दिन के बाद या क्लास के बाद जब भी आपको मौका मिले अपनी रजिस्ट्रेशन जल्दी से जल्दी करा लीजिएगा, ठीक है। आई कैप के साथ क्या डॉक्यूमेंटेशन है, क्या प्रोसीजर है, नीचे आपको ये बातें सारी बता देंगे वो। ये जी आपकी बुक है, ये आपको नज़र आ रहे होंगे, मज़ीद इसको जूम कर लेते हैं, फोर फोर्टीन ये नज़र आ रहे हैं, चार सौ चौदह सफ़े हैं जी इस किताब के। ये किताब कतन याद करने की ज़रूरत नहीं है, मैथ्स याद नहीं होता, अकाउंटिंग भी समझ लें मैथमेटिक्स टाइप की चीज़ है, याद करने की कोई ज़रूरत नहीं है इसे, ठीक है। फ़िलहाल जो मैं इंटरेस्टेड हूँ वो आपको सिर्फ और सिर्फ इस टेबल ऑफ कंटेंट्स दिखाने में इंटरेस्टेड हूँ। ये दस चैप्टर हैं जो कि हम इस पूरे सेशन में पढ़ रहे होंगे, ठीक है जी। अजीब अजीब नाम है, आपको पता भी नहीं लग रहा होगा कि ये क्या है, लेकिन बहरहाल बस इनको एक नज़र पढ़ लें। अकाउंटिंग फंडामेंटल्स पता लग रहा है कोई बेसिक्स होंगी, बुक्स ऑफ प्राइम एंट्री पता नहीं, मुझे भी नहीं पता क्या है, ledgers and trial balance, ledger कभी ज़िंदगी में सुना हो, कभी शायद किसी ने सुना हो, बस ये वो चीज़ें हैं। एक्रूअल प्री पेमेंट्स है कभी नहीं सुना होगा, बैड एंड डाउटफुल डेट्स ये भी कभी शायद ना सुना हो, डेप्रिसिएशन ये तो बिल्कुल ही पहली दफ़ा सुना है हमने, इन्वेंटरी शायद कभी सुना हो, स्टॉक का नाम सुना हुआ है ना, स्टॉक का दूसरा नाम इन्वेंट्री होता है। अकाउंटिंग फॉर मैन्युफैक्चरिंग पता नहीं क्या है, प्रेपरेशन ऑफ फाइनेंशियल स्टेटमेंट्स और बैंक रिकन्सिलिएशंस। बहरहाल ये दस टॉपिक्स हैं जी, ये दस टॉपिक्स इंशाल्लाह हम इस सेशन में पढ़ रहे होंगे। इसमें ऐसा मैं नहीं कह सकता जी हर टॉपिक पे एक एक हफ्ता लगेगा या दो दो हफ्ते लगेंगे। जो हमारी फंडामेंटल्स हैं और जो हमारे लेजर्स एंड ट्रायल बैलेंस है, ये हमारी बेसिक है। ये वो चीज़ है जिसने वो एंड तक आपको लेके जाना है। डेबिट क्रेडिट का एक लफ्ज़ होता है जी, आपने कभी सुना होगा, वो इंशाल्लाह हम यहाँ पर देखेंगे। ये लफ्ज़ जो है वो हम इसी बेसिक्स में पढ़ रहे होंगे। तो हो सकता है ये बेसिक्स हमारी एक महीना ले जाएँ, हो सकता है पच्चीस लेक्चर ले जाएँ, बीस लेक्चर्स ले जाएँ, तो कोई मसले वाली बात नहीं है। आपको अभी सेशन में इस चीज़ से परेशान होने की ज़रूरत नहीं है। अभी बात भी कर लेते हैं आपको पेपर कब देने चाहिए और कब देने हैं आपने पेपर, और हम सेशन किस तरह ख़त्म कर रहे होंगे। तो ये जी आपकी कोर्स आउटलाइन है मुकम्मल, ठीक होगी बात। पेपर कैसे आता है? पेपर इस तरीके से आता है, आपका पेपर थ्रू आउट है जी computer based paper, online paper होगा आपका, ठीक है। आपको जहाँ तक मुझे अंदाज़ा है, और ये आई कैप से हमने कल डिस्कस भी किया कि इंशाल्लाह हम एक दफ़ा कंफर्म भी कर लेंगे, लेकिन मैं आपको भी दिखा भी देता हूँ, आप कोई पेपर वगैरह नहीं ले जा सकते। जो भी कैलकुलेशंस होती हैं वो आपको वहीं पे प्रोवाइड किया जाता है सब कुछ। हंड्रेड मार्क्स का आपका पेपर होता है जी, दो घंटे का तकरीबन पेपर होता है आपका, ठीक है। इसके अंदर सारा कुछ ऑनलाइन होता है। अब उसके अंदर क्या होता है जी, एम सी क्यूज़ होते हैं एटी मार्क्स के, अस्सी नंबर के एम सी क्यूज़ होते हैं, शायद चालीस एम सी क्यूज़ होते हैं और हर एम सी क्यू दो दो नंबर का होता है। एटी मार्क्स ऐसे पूरे हो जाते हैं। और एक ट्वेंटी मार्क्स का एक लॉन्ग क्वेश्चन होता है, वो एक ही क्वेश्चन आता है लॉन्ग क्वेश्चन, और वो किस टॉपिक से आ रहा होता है, वो बेसिकली आ तो इस चैप्टर नाइन से रहा होता है, प्रेपरेशन ऑफ फाइनेंशियल स्टेटमेंट्स। लेकिन ये जो टॉपिक है ना, इसके अंदर कुछ नहीं है, ये टॉपिक इन सब का मिक्सचर है, इन सबसे चीज़ें आती हैं। एक टॉपिक है, छोटा सा टॉपिक है, ये एक छोटा सा टॉपिक है, ये एक छोटा सा टॉपिक है, ये एक छोटा सा टॉपिक है, ये तमाम टॉपिक की चीज़ें उठ के इसके अंदर आके टेस्ट हो जाती हैं। वो कैसे होती हैं इंशाल्लाह वो तो जब वक्त आगे चलेगा तो आपको खुद ही समझ आ जाएगी कि ये किस तरीके से चीज़ें टेस्ट होंगी। ठीक होगी बात। तो ये आपका जी दस चैप्टर्स हैं जो कि इंशाल्लाह आप पढ़ रहे होंगे, और ये इंशाल्लाह आप जब सही तरीके से कर लेंगे तो आप समझ जाएंगे। हमें इन दस चैप्टर्स को कवर करने में कितना टाइम चाहिए? तकरीबन 85 टू 90 लेक्चर्स, वर्किंग लेक्चर्स, ठीक है। मैं दिनों की बात नहीं कर रहा, मैं लेक्चर्स की बात कर रहा हूँ। जैसे आज हमारा पहला लेक्चर है, आज तो हम नहीं पढ़ेंगे, आज हम यही बात करेंगे, कल से इंशाल्लाह हम शुरू करेंगे। तो तकरीबन 90 95 इतने लेक्चर जो हैं वो हमें चाहिए। ठीक होगी बात। इकतीस दिसंबर तक की अगर मैं बात करूं तो मेरे जहन में सिर्फ दो छुट्टियां हैं जो आ रही हैं। अगर आपके जहन में कोई हो तो आप बता दें, ये बातें आपको ज़्यादा बेहतर याद होती हैं। एक तो गालिबन पच्चीस दिसंबर की छुट्टी आ रही है, मुझे पता भी नहीं है वो सैटरडे या संडे है, चलें जो भी है, मान लें कि वर्किंग डे है। एक वो छुट्टी आ रही है और एक बारह रबी अव्वल की छुट्टी आ रही है। ये दो छुट्टियाँ मेरे जहन में, इसके अलावा अगर कोई छुट्टी है तो आप बता दें।
और कोई छुट्टी नहीं है। चलें, मैंने जो गिना था इकतीस दिसंबर तक, आज का दिन मिला के तकरीबन 94 लेक्चर्स बन रहे थे, 94 वर्किंग डेज बन रहे थे। उसमें से दो दिन आप निकाल दें तो ये छुट्टियों के, तो 92 लेक्चर्स बनते हैं जो कि हम हमारे पास अवेलेबल होंगे, और इतना टाइम बहुत है। तो उस हिसाब से अगर देखा जाए तो जनवरी में इंशाल्लाह आप लोग जो है वो इस पेपर में अपेयर हो रहे होंगे। बाकी सब्जेक्ट्स की क्या सूरत हाल होगी वो बाकी टीचर्स आपको गाइड कर देंगे, ठीक है। तो इंट्रोडक्शन टू अकाउंटिंग के लिए इंशाल्लाह हम जनवरी में अपेयर हो रहे होंगे, अगर अल्लाह ने ज़िंदगी रखी तो, और हालात ऐसे ही चलते रहे तो। ठीक होगी बात, इसमें किसी को कोई मसला? कोई मसला नहीं, ओके जी। अब आते हैं जी पेपर की तरफ कि आपका पेपर होगा कैसे। जो मैंने बात की जी वेबसाइट पे सब कुछ अवेलेबल है, इंशाल्लाह जब आपको लॉगिन डिटेल्स मिलेंगी तो वहाँ पे आप ये देख लेंगे। वहाँ पे उन्होंने कुछ मॉडल पेपर्स बनाए हुए हैं, ठीक है। वो मॉडल पेपर्स इसीलिए हैं, वो ज़रा डाउनलोड करने में मसला होता है। कल शायद पूरे पाकिस्तान में इंटरनेट बंद था, पता नहीं क्या हो गया था, तो मैं कोशिश करता रहा कि डाउनलोड हो जाए, लेकिन वो बड़ी मुश्किल से ये देखें रात को एक बज के चालीस मिनट में डाउनलोड किए, और ये है भी कोई तीन सौ साढ़े तीन सौ एम बी के। तो बहरहाल ये आप तो माशाल्लाह इंटरनेट में मास्टर हैं, कर ही लेंगे डाउनलोड। तो इंशाल्लाह जब आपको रजिस्ट्रेशन मिलेगी तो आप ये डाउनलोड कर लीजिएगा। ये बिल्कुल उसी पैटर्न पे कह लें या उसी लेआउट में कह लें हैं जो आपको आई कैप में जब आप जाएंगे तो इस लेआउट में आपको मिलेगा। ये अभी हम सिर्फ इसको देख रहे हैं तो आपके आपको अंदाज़ा रहे, लेकिन इंशाल्लाह इसको हम गाहे बगाहे ना देखते रहेंगे ताकि पेपर में जब आप जाएँ ना तो आपके लिए कोई नई चीज़ ना हो, आपको पता हो कि जी इसमें क्या चीज़ क्या है। जी इस तरह से जी आपको पेपर आता है। थोड़ा सा मैं ब्रीफ कर देता हूँ। ये आपके सब्जेक्ट का नाम लिखा हुआ है, introduction to accounting, prerequisite competencies, PRC से क्या बनता है जिनको नहीं पता वो यहाँ से देख सकते हैं। ये एमसीक्यू है जी, इनकम अराइज पता नहीं क्या लिखा हुआ है, मुझे भी समझ नहीं आ रही। टू मार्क्स का एमसीक्यू है, ठीक होगी बात। आपको नहीं समझ आया, आपने कहा अगला सवाल करते हैं। ये देखिए ये ऊपर वन ऑफ फोर्टी वन लिखा हुआ है, इस एरो से आप आगे जा सकते हैं, ठीक है। ये बातें हम बाद में भी करेंगे, जस्ट आपको बता रहा हूँ, ठीक होगी बात। अब अगर आप कोई सवाल अटेम्प्ट कर लेते हैं मिसाल के तौर पे और आप आगे चले जाते हैं, ठीक है जी, दूसरा सवाल आपने कर लिया हुआ है, पहला आपने छोड़ दिया हुआ है, तीसरा भी आपने छोड़ दिया हुआ है, तो यहाँ से आपको ओवरव्यू से पता भी लग जाता है कि भाई मैंने दूसरा सवाल कर लिया क्योंकि यह हाईलाइट हो जाएगा। जो सवाल आपने अटेम्प्ट नहीं किया वन और थ्री वो बिल्कुल वाइट है, वो बिल्कुल ब्लैंक है। तो यहाँ से आपको समरी पता लगती रहती है कौन सा सवाल मैं अटेम्प्ट कर चुका हूँ और कौन सा सवाल मैंने अटेम्प्ट नहीं किए। तो ये भी एक फैसिलिटी अवेलेबल है, ठीक है जी।
किसी सवाल में अगर आपने कोई इंपॉर्टेंट करना है तो आप उसको फ्लैग कर सकते हैं, ठीक है, तो वो सवाल फ्लैग हो जाएगा। तो यहाँ पे देखें फोर के ऊपर आपको ये फ्लैग नज़र आ रहा है। कोई होता है ना बंदा कहता है चलो बाद में आके देख लूँगा, ये इसमें मसला है, इसको बाद में देखना, आप उसको फ्लैग कर लेते हैं, मार्क कर लेते हैं, तो ये वो फ्लैग चीज़ है, ठीक है जी। फिर ये आपके पास जी नोट पैड है, यहाँ पे आपने जो अपनी वो लिखना है, जो कुछ भी करना है, वो आप इस नोट पैड पे ऐसे करके कर सकते हैं, ठीक है जी। ये आपके पास अवेलेबल होता है वहाँ पर। ये पेन और पेपर वाली ना शायद वहाँ पे अवेलेबिलिटी नहीं होती, ये चीज़ आपके पास अवेलेबल होती है। तो ये आप बैठ के ना यहाँ पे कुछ भी अगर आपने टाइप करना हो तो कर सकते हैं। ये मत सोचिएगा कि मैं इसमें टाइप करके ना पिछले वाले को दिखाऊंगा, ये ले ऐसे देख ले, पेपर डिफरेंट होते हैं, ठीक है। तो ये मत समझिएगा कि आपका और साथ वाले का पेपर ठीक है और सोच रहे हो कि यार अच्छा चलो दूसरे पूछूंगा दूसरे का क्या आंसर है, वो कहेगा दूसरे दूसरे का तीसरा आंसर है, उसका दूसरा सवाल सर कोई और होगा, आपके वाला नहीं होगा। तो ये मत समझिएगा कि वो दूर से इशारा कर देगा कि दूसरे वाले का आंसर तीसरा है तो मैं तीसरे पे टिक करके तो मैं पास हो जाऊंगा। उसका आंसर, उसका पेपर ही कोई और है, शफल होके आते हैं। तो इसलिए अगर आपने उसका तीसरा मार्क कर दिया ना तो हो सकता है आपका कोई और ही हो वो। ओके, तो इन चीज़ों पे गौर ना किया करें। वैसे हमारा दिमाग थोड़ा सा ना इस तरफ चलता है, लेकिन चलाने की इतनी ज़रूरत नहीं है। दिस इज़ द कैलकुलेटर, ये कैलकुलेटर है जी, और यहाँ से आप कैलकुलेटर जो है वो इस्तेमाल कर सकते हैं। ठीक होगी बात। ये देखिए फोर्टी वन क्वेश्चंस हैं, फोर्टी वन क्वेश्चंस हैं। मैंने आपको बताया था कि तकरीबन चालीस सवाल आते हैं दो दो मार्क्स के, एटी हो गए। एक सवाल जो होता है ना इसमें वो इस तरीके से आता है, परेशान मत होइएगा देख के, ये बस ऐसे ही है। ये फोर्टी फर्स्ट क्वेश्चन जो है ना ये वाला, ये थोड़ा सा ना भयानक लगता है हमें, एकदम से दुनिया दुनिया खुल जाती है नहीं एक, ठीक है जी। तो ये जी वो सवाल जो मैं कह रहा था प्रेपरेशन ऑफ फाइनेंशियल स्टेटमेंट्स है जी। अब मैं आपको थोड़ी सी एक सिर्फ हिंट कराता हूँ। ये देखिए लिखा हुआ है कॉस्ट ऑफ क्लोजिंग इन्वेंटरी, ये लिखा हुआ है इन्वेंटरी, नजर आ रहा है आप लोगों को? ये इन्वेंटरी लिखा हुआ है। याद करें भी आपको टेबल ऑफ कंटेंट्स दिखाए थे, उसमें स्टॉक था, इन्वेंटरी था, ओके। एक एक्रूअल और प्री पेमेंट्स का भी एक अजीब सा लफ्ज पड़ा था, ये देखें ये प्री पेमेंट्स लिखा हुआ है, ठीक होगी बात। फिर ये एडवांसेस देखें लिखा हुआ है, फिर डेप्रिसिएशन भी देखें एक हमने पढ़ा था, ये देखें डेप्रिसिएशन लिखा हुआ है। तो कहने का मकसद ये है कि इस टॉपिक की अपनी कोई हैसियत नहीं है, ये एडजस्टमेंट्स ना दूसरे टॉपिक से उठ के आ रही हैं। अगर आपने डेप्रिसिएशन का टॉपिक नहीं पढ़ा होगा ना, आपसे एडजस्टमेंट नहीं होगी। अगर आपने इन्वेंट्री का टॉपिक नहीं पढ़ा होगा, आपसे पहले वाली एडजस्टमेंट शायद ना हो। तो इसलिए वो तमाम टॉपिक्स होंगे तो ये बीस नंबर का सवाल होगा, अदरवाइज नहीं होगा। ठीक होगी बात। तो ये फॉर्मेट है जी, ये आपके वर्किंग के लिए उन्होंने एक्सेल बनाया हुआ है। एक्सेल पता ना आपको, माइक्रोसॉफ्ट ऑफिस होता है लैपटॉप्स के अंदर, कंप्यूटर्स के अंदर। ये उन्होंने एक्सेल के लिए आपको वर्किंग के लिए ना यहाँ पे एक शीट दी हुई है। यहाँ पे आपने जो प्लस माइनस एड लेस करना है ना वो यहाँ पे कर लें।
और यहाँ पर ऊपर आपने क्या करना होता है, ये फॉर्मेट होता है कि इंशाल्लाह ये भी हम पढ़ेंगे। यहाँ पे आपने वैल्यूज़ जो है ना वो लिखनी होती हैं, उन्हें ड्रॉप डाउन दिया होता है, ये भी बात करेंगे ये क्या चीज़ है। तो यहाँ से वैल्यू सेलेक्ट करके फिर कैलकुलेशंस करके आपने ये तमाम चीज़ें फिल करनी होती हैं और ये आपका सवाल इस तरीके से सॉल्व हो रहा होता है। तो ये आपके पेपर का एक लेआउट है जो कि हम गाहे बगाहे जो है ना वो क्या कर रहे होंगे, देख रहे होंगे, ताकि आप लोग जो है इससे वाकिफ़ हो जाएं, वाकफियत हो जाए, आपको पता लग जाए। फिर घर में भी आप इसकी ना प्रैक्टिस कर लीजिएगा, ठीक है। एक अभी क्लैरिफिकेशन नहीं है, क्लियर नहीं हूँ मैं इस पर, ये मैंने अभी सुना ही है तो मैं भी सुनी सुनाई बात ही आपको बता रहा हूँ, लेकिन ये वक्त के साथ पता लग जाएगा। आ, शायद शायद अच्छा सॉरी एक इंपॉर्टेंट बात रह गई, ये टाइमर चल रहा है दो घंटे, ये हमें तकरीबन पाँच मिनट हो गए इसको ओपन किए हुए, तो वो टाइमर देखें वो कर। अगर आपको डर लगता है इन चीज़ों से तो आई कैप ने ये भी फैसिलिटी दी हुई है बंद करने से, ठीक है, आपकी मर्ज़ी है। आई कैप आपका जो है ना ये काउंट डाउन भी हो जाता है, ये काउंट डाउन होता है और ये मतलब वक्त कम हो रहा है और ये ये वक्त बढ़ रहा है, तो आप जिस तरह की तबीयत के मालिक हैं ना आप उस तरह का इसको एडजस्टमेंट कर सकते हैं। आपको लगता है कि नहीं ये ठीक है तो ऐसे कर लें, आपको लगता है नहीं जी वक्त कम हो रहा है तो आप वो वाला क्लॉक कर लें, तो ये आपके ऊपर है, ठीक है जी, ओके। अगेन वो जो बात मैं अभी करने लगा था, शायद आई कैप हर अटैम्प्ट के बाद ना ये पेपर, मॉडल पेपर ना रिवाइज कर देता है, जो रिसेंट अटैम्प्ट होती है ना वो पेपर दे देता है। ये भी पता नहीं है, अभी कंफर्म नहीं है, चूंकि अभी पीआरसी एजुकेशन स्कीम नई नहीं आई है, इसलिए इस बारे में कुछ गारंटी से नहीं कहा जा सकता कि ये पेपर वही वाला है। ठीक होगी बात। तो हो सकता है कि अब जो आजकल आपको पता होगा कि पीआरसी के इस वक्त पेपर हो रहे हैं, आपके पेपर ना मिड में होते हैं, उन्नीस, अठारह, बीस, इक्कीस, इन तारीखों से शुरू होते हैं, ठीक है। तो जनवरी में भी जो आपका पेपर होगा ना वो अठारह, उन्नीस, बीस जो भी डेट उस वक्त आएगी वो इन्हीं तारीखों में हो रहा होगा। तो आजकल पेपर्स हो रहे हैं तेईस है गालिबन, तो उस वक्त आपका ये पेपर हो रहा होगा। तो बीच में हो सकता है तीन चार पेपर इकट्ठे हो जाएं, तो देख लेंगे, तब अंदाज़ा हमें हो जाएगा कि ये पेपर वही वाले आते हैं या ये कुछ और ही दे देते हैं हमें, ठीक है। यहाँ तक कोई सवाल किसी का? यहाँ तक किसी का कोई सवाल? ओके। अब अगली बात कि हम कैसे पढ़, पढ़ा करेंगे जी। आ, बुक ये आपके सामने मौजूद है, ठीक है जी, इसके अंदर ये थ्योरी लिखी हुई है। चूंकि आपका पेपर जो है वो आ, सिर्फ एक सवाल उसमें लॉन्ग क्वेश्चन आना है एक स्पेसिफिक टॉपिक का, बाकी टॉपिक्स में से एक लंबा सवाल नहीं आना, एक एमसीक्यूज ही आने हैं। हम टॉपिक का कॉन्सेप्ट डिस्कस किया करेंगे, उसकी कोई बेसिक सी एग्जांपल्स किया करेंगे, और कोई छोटा मोटा सवाल अगर करना हुआ तो वो भी हम लाजमी करेंगे, क्योंकि जब तक क्वेश्चन नहीं होगा ना आपको समझ नहीं आएगा टॉपिक। तो इसलिए सवाल तो हमने करने हैं, वो सवाल नहीं करने जो एक लॉन्ग वो जो पूरा पूरा बोर्ड जिन पे भर जाता है, वो सवाल हमने नहीं करने, उनकी ज़रूरत ही नहीं है। इतने सवाल करने हैं कि आपका कॉन्सेप्ट जो है वो क्लियर हो जाए। जब हम ये का, काम कर चुके होंगे और इस पर हम चार पाँच दिन जितने भी चाहिए होंगे उस टॉपिक के लिए वो हम लगा चुके होंगे, फिर हम आएंगे इस किताब की तरफ और इस किताब की फिर हम रीडिंग किया करेंगे। रीडिंग बहुत ज़रूरी है, क्योंकि कुछ पेपर्स में ये भी सुना गया है, स्टूडेंट्स आके बताते हैं कि एज इट इज़ लाइन उठाकर दे दी जाती है पेपर के अंदर, एज इट इज़।
Book keeping is the process of recording financial transaction in the accounting records of an entity. मिसाल के तौर पे इसमें बुक कीपिंग का लफ्ज़ उसने अंडरलाइन कर दिया होगा और नीचे इसकी जगह चार ऑप्शंस दे दी होंगी। कभी कभार ऐसे भी सवाल आते हैं, तो इसीलिए इस किताब की रीडिंग करना बहुत ज़रूरी है। तो ये किताब में ना एक अच्छी बात भी है, अच्छी बात मेरे पॉइंट ऑफ व्यू से ये है कि ये किताब ना बहुत टू द पॉइंट लिखी हुई है, बहुत अच्छी किताब लिखी हुई है, टू द पॉइंट। लेकिन मसला ये है कि स्टूडेंट को ना इस लेवल पे टू द पॉइंट समझ नहीं आती, उसको ज़रा ना एक्सप्लेनेशन चाहिए होती हैं। तो इसीलिए ऐसा मत कीजिएगा कि आज सोचें जाके आज तो मैं दस के दस चैप्टर पढ़ ही लूँगा जाके, तो ऐसे नहीं करना, आपको नहीं समझ आएगी। जब तक एक टॉपिक कंप्लीट नहीं हो जाता या जब तक मैं आपको नहीं कह देता कि ये जाके पढ़ लें, तब तक आपने किताब नहीं खोलनी, वरना ऐसे ही ना घूमते रहेंगे इधर उधर, कोई फ़ायदा नहीं होगा। ठीक है, तो इसलिए हम सबसे पहले पूरा टॉपिक समझेंगे, उसके सवाल करेंगे, जब हमारी ग्रिप हो जाएगी उसके बाद हम इस किताब के ऊपर आएंगे और इसकी हम रीडिंग किया करेंगे। और एक एक जुमला जहाँ पे आपको अव्वल तो ऐसे ही हुआ है कि आज तक मैंने जितना भी पढ़ाया है और पढ़ाने के बाद जब किताब पे आए हूँ तो शायद ही कोई ऐसी बात हो जो ना समझ आ रही हो, तब सब बातें समझ आ जाती हैं। हाँ, अ- अंग्रेज़ी का एक मसला, उसमें मैं कुछ कह नहीं सकता, वो है हमारा कौमी मसला है कि अंग्रेज़ी समझ नहीं आती। तो अंग्रेज़ी समझ आ गई ना, तर्जमा कर दूंगा तो समझ आ जाएगी, अच्छा हाँ ये वो बात थी। तो अंग्रेज़ी के लिए भी अभी बात कर लेते हैं आपसे। चैप्टर होगा जी, और हर चैप्टर के एंड पे आई कैप ने कुछ एग्जाम्पल्स भी बीच में आप देखेंगे कि आ रही हैं, ये एग्जाम्पल्स भी हम सॉल्व कर लिया करेंगे। और एंड पे जब चैप्टर ख़त्म होगा तो कुछ समरी टाइप की चीज़ जिसको हम स्टिकी नोट्स बोलते हैं वो आई कैप ने दी होती हैं। ये देखिए, ये बेसिकली कुछ सवाल हैं जो कि उसने एमसीक्यू की फॉर्म में हमें प्रैक्टिस मटेरियल दिया हुआ है। ठीक है, तो ये कोई पचास साठ हैं तकरीबन जो हर उस पे होते हैं। इस पे शायद सिक्सटी हैं पहले चैप्टर में, किसी में फिफ्टी हैं, किसी में सिक्सटी हैं, और फिर इनके जो है ये आंसर शुरू हो जाते हैं। ठीक है जी, तो आंसर्स पे फ़ौरन नहीं जाना। ठीक है, ये वो स्टिकी नोट्स हैं जिनकी मैं बात कर रहा था, ये इस पूरे चैप्टर की एक छोटी सी समरी है। ठीक होगी बात। ये जी आपका पूरा कोर्स है। पेपर मैंने आपको दिखा दिया कैसे टेस्ट होगा, पेपर पैटर्न क्या हो गया वो भी आपने देख लिया। अब अगर किसी का कोई सवाल है तो वो बता सकता है। कोई सवाल नहीं है? ओके, चलें फिर मैं आपसे सवाल करता हूँ। <clears throat> क्यों जी सवाल है सर, बताइए सर। एमसीक्यूज सर ये आपकी किस्मत है, आ भी सकते हैं नहीं भी आ सकते। अच्छा एक रिक्वेस्ट, जो मैंने ये बात की है ना कि कभी कभार वो इस पूरी कोई भी एक लाइन उठाकर आपको दे सकता है, याद करने ना बैठ जाइएगा पूरी किताब, पता लगे किताब को रट्टे लगा रहे हैं, ज़रूरत नहीं है इसकी, बिल्कुल ज़रूरत नहीं है। इंशाल्लाह जब आपका कॉन्सेप्ट क्लियर हो जाएगा ना, आपको खुद अंदाज़ा होगा कि यार ये बात अब कुछ याद करने वाली है। ठीक है, मैथमेटिक्स जैसे आप लोगों को समझ आ जाती है और आप लोग माशाल्लाह एफएससी और मैट्रिक करके आए हैं, कोविड के लोग हैं आप लोग, लॉकडाउन वाले तो नहीं हैं आप लोग?
अच्छा वो क्लास में पढ़ के आए हैं, लॉकडाउन वाले तो नहीं ना आप लोग, वो जो ऑटोमेटिकली पास हो गए थे सारे? ओके ओके, तो बस ठीक है, पेपर आपने दिया हुआ है मैथ का, आपको अंदाज़ा है ही कि एम सी क्यूज़ उसमें किस तरीके से आता है। या तो नहीं ना करते मैथ की किताब, बस एक वो कॉन्सेप्ट टाइप का सवाल होता है ना, तो यहाँ पे भी ऐसा ही होगा, एक कॉन्सेप्ट टाइप का सवाल होगा, तो आपको कोई याद करने की कुछ भी ज़रूरत नहीं है। ठीक है, और कोई सवाल? ओके जी, अब दस मिनट है, एक गुफ्तगू आपके साथ और करनी है। क्यों आए इधर ca में? सर आप बताइए, आप बड़े खुश लग रहे हैं माशाल्लाह। जी सर, क्यों आए ca में?
अच्छा प्रोफेशन है एक अच्छा प्रोफेशन है इसलिए।
जी एक अच्छा प्रोफेशन है। अच्छे प्रोफेशन की डेफिनेशन क्या होती है या तारीफ क्या होती है? पैसे नहीं, खुल के बोलें, मेरी आपकी उम्र में कोई तीन चार महीने के फ़र्क है, ज़्यादा फ़र्क नहीं है। मैं इतना बड़ा तो नहीं लगता ना आपको? नहीं, पक्की बात है। ओके बताइए सर, क्या अच्छा प्रोफेशन क्या होता है सर?
इसमें आपको अच्छी ज़िंदगी गुजारने के मौके मिलते
अच्छी ज़िंदगी गुजार, सर अच्छी ज़िंदगी कैसे गुजरती है? मैं ज़रा उस लफ्ज़ पे आना चाह रहा हूँ जो आप बोल बेसिकली बोल देंगे अभी, मुझे पता। पैसे सर, अच्छा घर, अच्छी गाड़ी, ज़रा पैसे, यही वो खुल के बोले यार, ऐसे ही है जी। ओके सर आप बताइए, आपकी किसने, अब्बू ने कह दिया, चाचू ने कह दिया, फुफ्फो ने कह दिया ca करेगा मेरा बेटा बड़ा होके, बताइए किस लिए है?
इंजीनियरिंग पहले करने से फिर
इंजीनियरिंग पहले करनी थी और ca में आ गए, दाखिला नहीं हुआ?
दिया ही नहीं
खुल के बोले यार, कोई मसले वाली बात नहीं है, मैं भी अभी ये स्टोरी सुनाता हूँ अपनी, बताइए।
सर वो तो टेस्ट नहीं दिया।
अच्छा टेस्ट नहीं दिया था, मतलब मैं अगर आपके उसमें कह दूँ तो आप अपनी मर्जी से ca में आए हैं, ऐसे ही है? भेजा तो नहीं गया? आप खुद आए हैं कि भेजा गया? ये भाई मुझे लग रहा है भेजे गए हैं। अच्छा आप भी खुद आए हैं। कोई है ऐसा जो बस भेज दिया गया हो, अब्बू ने कहा था, कज़न ने कहा था, वो कज़न को देख लिया था मैंने, क्वालिफाइड ca, एनीवन, कोई एक ऐसा? ओके सर, किन किन को देखा था आपने?
मेरे भाई ने बताया था मुझे ca भी कुछ चीज़ होती है।
अच्छा
तो बाकी नहीं नहीं वो चीज़ ca भी प्रोफेशन है, ca भी आप कर सकते हो।
ये, ये चीज़ होती है ca, ये चीज़। अच्छा ओके।
तो फिर मेरे भाई ने मेरे रिश्तेदारों को बताया तो वो हंसने लगे इससे नहीं होगा ca.
अच्छा ये ये बस ये ये मैं ये बड़ी इंपॉर्टेंट बात है, मैं असल में आना यही चाह रहा था, क्यों नहीं होगा ca, ये ये वजह मुझे बता दें। मैं असल में चूंकि आपका पहला दिन है तो मैं इसी तरफ आना चाह रहा हूँ। ये क्या क्या सोच है कि हंसने लग जाते हैं, ca नहीं होता? मेरे साथ भी हुआ था, क्या क्यों ऐसे कहते हैं ये लोग?
मेरे कज़न से बात की थी, दानल मेरा भाई है, तो उसने कहा था इसे ca करवाना है, तो वो पहली बात उसने ये की थी ना करवाए ने छड़ जाना।
जी नहीं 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 नहीं, वजह, मुझे वजह बताएं, क्यों छोड़ देना ca, या क्यों हंसते हैं, या क्यों, क्या क्या वजह क्या है?
सर वजह नहीं बताई ना। सर वो तो उनको पता होगा ना।
वो तो उनको पता होगा। अच्छा, किसी को पता हो, किसी और के साथ ऐसे हुआ हो कि जी ca क्या ca कर रहा है, ये तो होता नहीं है, ये तो ऐसा है, ये तो वैसा है, ये बातें सुनी है आप लोगों ने? ये सब ने सुनी है। क्या क्या सुना हुआ है? मुश्किल है और दस साल लग जाते हैं और
दस साल लग जाते।
सर ये भी सुना है कि जब पेपर दे के आते हैं
बीकॉम कर लो वो ज़्यादा फायदा
पेपर दे के आते हैं।
तो पंखा चला देते हैं, नीचे फेंक देते हैं, पेपर फेंक देते हैं, जो ऊपर रह जाए वो पास है, जो नीचे गिर जाए वो फेल है सर।
अच्छा, पेपर फेंक देते हैं और उसमें से जो जो ऊपर रह जाए वो पास। अच्छा, कुछ पेपर होते हैं उन पे ग्रेविटी नहीं होती और वो हवा में ऐसे उड़ते रहते हैं, वो पास, मेरा पेपर हवा में उड़ा था जो मैं पास हो गया।
हाँ जी, ग्रेविटी वाले ऊपर रह जाते हैं, वो पास है, बाकी नीचे जो गिर जाए।
अच्छा ठीक है, मुझे लग रहा था मैं थोड़ा सा काबिल हूँ, लेकिन आपने कह दिया मेरा पेपर उड़ा था जी। और और इसके अलावा और क्या क्या सुना है?
कुछ लोग
मेरी फ्रेंड ने मुझे कहा था कोई फ़ायदा नहीं है ना।
कोई फ़ायदा नहीं, ना करो। और
कुछ लोग कहते थे सेफ वे से जाओ,
जॉब भी नहीं मिली।
सेफ वे, सेफ वे क्या होता है?
मतलब बीकॉम कर लो एग्जम्पशन मिल
बी कॉम कर लो, दो कश्तियों के सवार बन जाओ, कम से कम वो नहीं होगा ये तो होगा। ओके, और हाँ, ये दौर नहीं बदला, मेरे दौर, मेरा ऐसा पुराना दौर नहीं है, थोड़ा ही पुराना दौर है, तब भी ऐसे ही था।
नहीं, वो कह रहे थे एग्जम्पशन मिल जाएगी।
सब फ्रेंड ने यही कहा यूनिवर्सिटी की लाइफ एंजॉय कर।
यूनिवर्सिटी की लाइफ एंजॉय करो। ओके, और
तीसरी जंग अज़ीम शुरू हो जाएगी ना करो सीधे।
ओके, तो वही बस सारी बातें जो हर सेशन में मैं सुनता हूँ और जब मैंने ca शुरू करना था तब सुनता आया हूँ, वो सेम बातें हैं, कोई फ़र्क नहीं है। देखिए, ये इंतहाई फजूल बात है कि पंखा चलाया जाता है और जो पेपर हवा में रह जाते हैं तो वो लोग पास हो जाते हैं और बाकी लोग पास नहीं होते हैं। ठीक है, इलॉजिकल बात। अभी आपके ca में इक्कीस पेपर हैं, ठीक है जी। हमारे दौर में बीस होते थे, ये एजुकेशन स्कीम चेंज होती रहती है, कभी एक पेपर ऐड हो जाता है, कभी लेस हो जाता है। बीस पेपर मैंने पास किए हैं, इसमें से कुछ पेपर पहली अटैम्प्ट में भी हैं, कुछ सेकंड में भी हैं, कुछ थर्ड में भी हैं। ओपन बात कर रहा हूँ, मुझे कोई इसमें वो नहीं है। तेरह पेपर मैंने पहली अटैम्प्ट में पास कर लिए थे बीस में से। तीन पेपर मेरी दूसरी में थे और आ, आ, हाँ तीन दूसरी में थे और चार तीसरी में थे। गारंटी वाली बात है, जिस अटेम्प्ट में मैं ये सोच के पेपर दे के जब मैं उठा और मैंने कहा ये पेपर फेल नहीं कर सकता, वो नहीं हुआ फेल, यकीन करें नहीं हुआ फेल। और जिस पेपर में मैं आता था ना काउंटिंग पे, यार अगर ये ऐसे कर दे ना, इसमें इतने नंबर दे दे तो पेपर मेरा पास है। अल्हम्दुलिल्लाह अल्हम्दुलिल्लाह उसने कभी उतने नंबर नहीं दिए, उसने फेल ही किया। ठीक है, तो इसका मतलब ये है कि वहां से मुझे अंदाज़ा हुआ कि गलती आपकी अपनी है। ये कोई बात नहीं है जी पेपर उछाल दिए गए या उन्होंने सेलेक्ट कर दिया गया कि जी इतने ही पास करने हैं बाकियों को फेल कर दो। इलॉजिकल बात, टोटली इलॉजिकल बात। सबसे पहली बात, हम पढ़ते ही नहीं है, ये अंदाज़ा हो जाएगा। हम अपने दोस्तों को देख रहे होते हैं यूनिवर्सिटी मौजें कर रहे हैं, ठीक है जी करने दो। हम बैठे हैं किताब खोल के बैठे हैं, पढ़ी जा रहे हैं पढ़ी जा रहे हैं, पागलों की तरह पढ़ी जा रहे हैं पढ़ी जा रहे हैं। कोर्स ज़्यादा है, इसमें कोई दूसरी राय नहीं है, कोर्स ज़्यादा है।
ठीक होगी बात। तो ये अपने जहन से निकाल देंगे जी पास नहीं होते और दस साल लग जाते हैं, वो भी मैं बता देता हूँ क्यों लग जाते हैं। मैंने 2008 में ca शुरू किया था और 2014 में मैं क्वालिफाई कर गया, मुझे छः साल लगे थे, मुझे पूरे छः साल लगे थे, मैं छः साल में ca क्वालिफाई कर गया था। और मैं कोई इतना इंटेलिजेंट स्टूडेंट नहीं रहा, थोड़ा सा मेहनती था, इंटेलिजेंट कभी नहीं था। दोनों बातों में फ़र्क है, हार्ड वर्क वर्किंग होने में और इंटेलिजेंस में फ़र्क है। आप लोगों से कोई इंटेलिजेंस नहीं मांग रहा है यहाँ पर, सिर्फ मेहनत मांग रहा है, हार्ड वर्किंग। नहीं इंटेलिजेंट नहीं समझ आती, आप बिल्कुल मेरे जैसे हैं, मुझे भी क्लास में समझ नहीं आती थी। मैं जिस क्लास में टीचर नोट कर लेता था ना, बोर्ड पे जो समझाते थे, मैं बस उसको नोट कर लेता था और घर जाके फिर देखता रहता था। दो घंटे तो मुझे यही समझ लग जाते थे उसने किया क्या है, फिर जाके मैं कहीं होमवर्क जोगा होता था। तो इस चीज़ से बिल्कुल परेशान होने की ज़रूरत नहीं है, सिर्फ मेहनत चाहिए और कमिटमेंट चाहिए। ये दो चीज़ें हैं ना तो सी हो जाएगा। कमिटमेंट आपको पता है क्या होती है, बस करना है, करना है तो करना है, बात खत्म। ठीक होगी बात। सर आपके लिए जो आपके दो यूनिवर्सिटी लाइफ एंजॉय कर रहे हैं, उनको आज एंजॉय करने दें छः साल, अगली ज़िंदगी फिर उनकी देखिएगा। आप ये छः साल लगा लें, फिर अपनी ज़िंदगी देखिएगा। ठीक है जी। तो अपनी ये वाली ज़िंदगी ऐसे गुजार लें कि अगली जो ज़िंदगी है ना वो वैसी गुजार ना गुजार सकें जैसे दूसरे गुजारते हैं। ये बात ना समझने की है। ये छः महीने मेहनत से गुजार लें, उसके बाद जो आपकी ज़िंदगी है ना वो बाकियों से बेहतर होगी। और ऑब्वियसली मैं इस वक्त दुनियावी बात कर रहा हूँ, मॉनेटरी टर्म्स की बात कर रहा हूँ। आपको सबको पता है कि एक ca की स्टार्टिंग कितनी होती है सैलरी से, कितनी सैलरी होती है ca स्टार्टिंग सैलरी? नहीं पता। वन फोर्टी, एक करोड़ चालीस लाख जी, एक लाख चालीस हज़ार। अच्छा ठीक है, इतनी होती है भाई, कह रहे हैं एक लाख चालीस हज़ार होती है। नहीं पता, नहीं पता, नहीं वैसे आपको पता करके आना चाहिए था। ठीक है, नहीं आप माशाल्लाह अच्छी ज़िंदगी यार। नाम क्या सर आपका?
ज़ुबैर।
ज़ुबैर। ज़ुबैर भाई इंशाल्लाह आपके साथ अच्छी दोस्ती चलेगी। ठीक है जी, ओके। तो गलती इंसान की अपनी होती है। फिर भाई ने कहा दस साल लग जाते हैं। दस साल क्यों लग जाते हैं, इसकी भी एक वजह है। हम जब ये सी फाइव तक पहुँचते हैं ना और साढ़े तीन साल की ट्रेनिंग कंप्लीट कर लेते हैं, कुछ लोगों के पेपर पास नहीं हो पाते। इसके बाद ना उनको जॉब मिल जाती है कोई चालीस पैंतालीस पचास हज़ार रुपये की। वो कहते हैं यार बस ठीक है चलो। और वैसे भी आपको पता है हमारे यहाँ पर थोड़ा सा फैमिली का प्रेशर होता है, फाइनेंशियल प्रेशर सब पे ही होता है, इसमें कोई दूसरी बात नहीं। तो हमारी फिर ना प्रायोरिटीज़ बदल जाती हैं, वो छोड़ यार पेपर हो जाएंगे, घर चलाना पहले वो तो चलाएं। तो सारी प्रायोरिटीज़ आहिस्ता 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 उठते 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 नौकरी की तरफ चली जाती हैं और हम नौकरी के होकर रह जाते हैं। और फिर एक वक्त आता है ना पढ़ा जाता है, जिम्मेदारियाँ इतनी पड़ चुकी होती हैं कि बंदा कहता है यार अगर पढ़ूँ कि काम करूँ, ऑफिस वाले वैसे जान नहीं छोड़ता है।
ठीक है, तो वो प्रायोरिटीज़ बदल जाती हैं और दस साल लग जाते हैं, बीस साल लग जाते हैं, होता नहीं है, वो ये वजह होती है। ठीक होगी बात। और क्या किसी ने बोला था? एक तो था ना कि पास नहीं करते, वो भी ऐसी कोई बात नहीं है, दस साल लग जाते हैं, उसकी भी ये वजह है। और इसके अलावा चलें जो भी है, देखिए अकाउंटिंग या टैक्स या कॉस्ट अकाउंटिंग या जो भी सब्जेक्ट्स आप यहाँ पर पढ़ रहे होंगे वो वही सब्जेक्ट्स हैं जो दूसरी एजुकेशन के लोग, जो दूसरी डिग्रीज़ के लोग पढ़े हैं, बी बी ए पढ़ा है, बी कॉम पढ़ा है, सेम अकाउंटिंग है, कोई फ़र्क तो नहीं है। वो भी वही अकाउंटिंग पढ़े हैं, आप भी वही अकाउंटिंग पढ़े हैं, वो भी वही कॉस्ट पढ़े हैं, वही टैक्स पढ़े हैं जो आप पढ़ रहे हैं। फ़र्क किधर है? फ़र्क इधर है कि आपको कम टाइम में ज़्यादा चीज़ें पढ़ा दी जाती हैं और टेस्टिंग लेवल मुश्किल होता है, बस ये फ़र्क है। वरना अकाउंटिंग तो बी कॉम वालों की भी वही है, एम कॉम वालों की भी वही है, बी बी ए की भी वही है, सबकी अकाउंटिंग वही है। ठीक होगी बात, सबकी अकाउंटिंग सेम है, सिर्फ ये फ़र्क है टेस्टिंग लेवल का। तो मुझे आपसे सिर्फ दो चीज़ें चाहिए होंगी, एक मेहनत और दूसरी कमिटमेंट। अगर ये आप दो चीज़ें कर लेंगे ना, ज़हीन नहीं भी हैं, मुझे नहीं चाहिए, सिर्फ दो चीज़ें, ये काम कर लेंगे तो इंशाल्लाह आप ca कर लेंगे। और मेरा आपको मशवरा है इस चीज़ को कर जाएं जितनी जल्दी कर सकते हैं, क्योंकि मसला ये होता है कि जैसे मैंने शुरू में पूछा, आप तो माशाल्लाह सारे मर्ज़ी से आए हुए हैं, कुछ लोग होते हैं जिनका कहीं दाखिला नहीं होता तो वो आ जाते हैं, किसी को ज़बरदस्ती भेज दिया जाता है, ऐसी भी तादाद बहुत ज़्यादा होती है, तो वो फिर ना कमिटमेंट के साथ पढ़ ही नहीं पाते। तो इसीलिए ये चीज़ें ना आपने ज़रा जहन में रखनी है। क्लास में कोशिश कीजिएगा टाइम पे आ जाएं, सेवन थर्टी तक आ जाइएगा क्लास में, या चलें सेवन थर्टी फाइव तक आ जाइएगा, पाँच मिनट में फिर भी आपको दे देता हूँ, लेकिन टाइम पे आ जाइएगा, क्योंकि अगर लेट आएंगे ना, मैथमेटिकल सा सब्जेक्ट है, आधी बात आपको वैसे ही समझ नहीं आएगी फिर आधी क्लास में बैठ के, ठीक है। तो इसलिए टाइम पे आ जाइएगा ताकि आपका ही फ़ायदा है इसके अंदर। हमारी क्लास फाइव डेज़ अ वीक होगी, ये आपको शायद बता दिया गया होगा, मंडे टू फ्राइडे, सैटरडे आपका ऑफ होगा, सैटरडे को क्लास नहीं होगी। तो मेरा आपको मशवरा ये होगा कि एवरी सैटरडे जो है ना, जो पूरा हफ्ता पढ़ाया होगा ना, उसको रिवाइज़ कर लीजिएगा, ठीक है, आपका ही फ़ायदा है इसके अंदर, ये चीज़ें आपको एंड पे काम आएंगी, ठीक है। इंशाल्लाह इकतीस अगर जनवरी में पेपर देने हैं तो इकतीस दिसंबर तक हमारा प्लान होगा कि आपको फ्री कर दिया जाए, और बीच में आपके वीकली टेस्ट भी हो रहे होंगे, उसका भी शेड्यूल आपको मिल जाएगा कि वो टेस्ट शुरू कहाँ से होने हैं, वो टेस्ट क्लास में फिर डिस्कस भी हुआ करेंगे, ठीक होगी बात। तो इकतीस दिसंबर तक हम कोर्स ख़त्म कर रहे होंगे, उसके बाद आपका एक मॉक होगा कोई आठ दस दिन के बाद, उसके बाद आप पेपर अटैम्प्ट में बैठ जाएंगे, ठीक होगी बात। आप लोग जाके अभी टाइम मिले या जब भी टाइम मिले रजिस्ट्रेशन का प्रोसेस पूछ लीजिएगा कि आई के साथ रजिस्ट्रेशन कैसे होनी। किसी का कोई सवाल है तो वो पूछ सकता, कोई भी सवाल आप बगैर किसी झिझक के ज़ाती सवाल के अलावा पूछ सकते हैं।
सर ये बुक्स वैसे नहीं मिल सकती।
ये बुक्स मैंने सुना है कि आई कैब ने अब दोबारा से शुरू किया है कि वो हार्ड कॉपीज़ दे सकते हैं, तो ये आप ना जब रजिस्ट्रेशन कराने जाएंगे आई कैब तो आप वहाँ से उनसे पूछ लीजिएगा, हार्ड बाउंड मटेरियल बोलते हैं बेसिकली उसको, तो उसका कॉन्ट्रैक्ट अभी चार पाँच दिन पहले उन्होंने किसी पब्लिशर के साथ किया है, तो मुझे उम्मीद है कि वो बुक्स आपको मिल जाएंगी, ठीक है। तो ये बुक्स आपने ख़रीदनी है, ठीक है, अभी ज़रूरत नहीं है क्योंकि अगले कोई दस बारह लेक्चर मुझे इनकी ज़रूरत नहीं है, तो आराम से रजिस्ट्रेशन करा के ना तो ले आइएगा। अब बारहवें दिन ना ले आइएगा कि बारहवें दिन ही जाके लेके आएंगे, ज़रा प्रोसेस शुरू कर दीजिएगा ताकि जो भी मसले मसाइल हों भी रिजॉल्व हो जाए। और कोई सवाल किसी का?
और कौन बंदा पैसों के लिए आया ca में? सारी पैसों के लिए आए हैं। अच्छा ये भी मत समझिएगा कि ठीक है जी, इंशाल्लाह होती है कल मुलाकात।